हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका गेट इट क्लियर चैनल पर। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि आपकी JOA IT 817 की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन शुरू हो गई है, तो मैं आपके साथ अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एक्सपीरियंस शेयर करने जा रही हूँ और आपको ये भी बताऊँगी कि आपने जो डॉक्यूमेंट्स का ऑर्डर है वो कैसे लगाना है एंड कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको अटैच करने होंगे। ठीक है गाइस, दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि आपकी वेरिफिकेशन, जैसे आपको पता है कि जब वहाँ पर उन्होंने वेरिफिकेशन का शेड्यूल डाला था तो उन्होंने कैंडिडेट्स को ग्रुप्स में डिवाइड किया हुआ था, तो ग्रुप्स में ही आपकी वेरिफिकेशन हो रही है और अलग-अलग ग्रुप को अलग-अलग सेपरेट सेपरेट बिठाया जा रहा है और जल्दी-जल्दी से वेरिफिकेशन का काम वहाँ पर कंप्लीट हो रहा है। ऑलमोस्ट आपके लंच टाइम तक जो है मुझे लगता है हर ग्रुप जो है वो आपका फ्री हो जा रहा है, तो इसमें ज़्यादा टाइम इस बार नहीं लगा रहे हैं, ये बात बहुत अच्छी है। एंड गाइस आइए हम अब जल्दी से जान लेते हैं कि आपने अपना जो डॉक्यूमेंट्स का ऑर्डर है वो कैसे लगाना है। मैं अपने ग्रुप की बात कर रही हूँ जो हमें वहाँ पर उस टाइम बोला गया था कि आपको डॉक्यूमेंट्स को कैसे अपने जो है वो लिस्ट वाइज रखना है और कितने सेट आपको तैयार करने हैं, तो वही मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। देखो दोस्तों, सबसे पहले हमारे को बोला गया कि दो सेट में आपके डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। जो नंबर वन सेट होगा वहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, annexure form A B and C. दोस्तों ये आपको क्या करना पड़ेगा, भरना होगा और annexure form A B C जो है वो आपको वहीं से ही मिलेगा। गाइज इन तीनों फॉर्मों में से कोई दो फॉर्म आपको खुद भरने हैं और एक फॉर्म जो खाली छोड़ना है वो वो बता देंगे कि आपने कौन सा फॉर्म जो है वो नहीं भरना है खुद से। और गाइज यहाँ पर उसके बाद आपने जो भी आपने फोटोस्टेटेड कॉपी लगानी है किसी भी डॉक्यूमेंट की, उसके ऊपर आपको सेल्फ अटेस्ट करना पड़ेगा और अपना रोल नंबर और पोस्ट कोड वहाँ पर मेंशन करना होगा। ठीक है गाइज, सबसे पहले आपको लगानी है downloaded copy of application form, उसके बाद लगाना है टेंथ का सर्टिफिकेट, प्लस टू का certificate, other education related certificate अगर आप लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। इसने आपको पता है कि उन्होंने पॉली की होती है और मतलब उन्होंने प्लस टू नहीं की होती है तो वो आपका पॉलिटेक का लगा सकते हैं। उसके बाद आपने अपना कैटेगरी सर्टिफिकेट लगाना है। दोस्तों अगर आप किसी रिजर्व कैटेगरी से हैं एंड अदर सर्टिफिकेट लगाना है, चाहे वो आपका एक्सपीरियंस से रिलेटेड हो गया, आपका लैंडलेस से, नॉन एम्प्लॉयमेंट से, एनएसएस से, जिस भी सर्टिफिकेट का आपको नंबर लग सकता है वो सारे के सर्टिफिकेट आपने वहाँ पर लगा लेने हैं। और एंड में आपने क्या करना है, अपना हिमाचली बोनाफाइड वहाँ पर अटैच कर देना है। ठीक है गाइस, अब ये था आपका फर्स्ट सेट। सेकंड सेट में देखें हमने तो क्या कौन कौन से फॉर्म लगाने हैं। सबसे पहले लगाना है downloaded copy of application form, tenth का सर्टिफिकेट लगाना है, प्लस टू का सर्टिफिकेट लगाना है और दोस्तों आपने क्या करना है, अपना एप्लीकेशन फॉर्म वहां पर लगाना है। ठीक है गाइस, एप्लीकेशन फॉर्म गाइस मैं उसकी बात कर रही हूँ जिसमें आपने अपने डिपार्टमेंटल प्रेफरेंस वहां पर मेंशन की होगी, वो वाला आपने एप्लीकेशन फॉर्म लगा लेना है। दोस्तों आप किस, जिस भी कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हैं, आप अगर आपकी कैटेगरी की पोस्टें वहाँ पर नहीं भी हैं मेंशन, तब भी आपको क्या करना पड़ेगा, सारे के सारे डिपार्टमेंट वहाँ पर भरने पड़ेंगे जितने भी उन्होंने मेंशन किए हैं 62 या 63 डिपार्टमेंट्स। तो आपने ऐसा नहीं करना है कि आप कोई भी कॉलम वहाँ पर खाली छोड़ दें और फिर वहाँ पर सबमिट करवाने चले जाएँ। तो वहाँ पर वो बोल रहे हैं कि आपको कोई भी डिपार्टमेंट नहीं छोड़ना है, सारे के सारे आपने क्या करने हैं, भर देने हैं, ठीक है। और गाइज आपने सबमिट करवाने से पहले अपने फॉर्म जो है वो अच्छे तरीके से चेकआउट कर लेने हैं regarding self attested, roll number आपने मेंशन किया है, टॉप पे पोस्ट कोड मेंशन किया है, या कोई फॉर्म आपका छूट तो नहीं गया है। तो गाइज ये सारी चीज़ें आपने क्या कर लेनी है, अच्छे से देख लेनी है बिफोर सबमिशन। और गाइज हमारे ग्रुप में ऐसा हो रहा था कि जिसने भी, जिस कैंडिडेट ने भी अपने जो फॉर्म थे वो अच्छे तरीके से अरेंज कर लिए थे, सबसे पहले भर दिए थे, तो उनको जो था वो पहले उनकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वो कर दे रहे थे। और गाइज मतलब रोल नंबर वाइज तो वो नहीं बुला रहे थे क्योंकि कई कैंडिडेट्स ने डिपार्टमेंट नहीं भरे हुए थे, वो जो था तो उनको टाइम लग रहा था। तो उन, इस केस में उन्होंने ऐसा बोल दिया था कि जो जो कैंडिडेट अपना फॉर्म जो है वो कंप्लीट कर रहे हैं, जो भी इनका डॉक्यूमेंट्स के रिलेटेड है, तो वो अपने फॉर्म जो है वो सबमिट करवा सकते हैं। तो अगर आप जल्दी जल्दी अपना ये कर लेंगे तो आप जल्दी भी फ्री हो सकते हैं। एंड uh, दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा हो तो गेट इट क्लियर चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, have a good day and all the very very best.